नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय मां भद्रकाली। दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube channel के एक बहुत ही खास वीडियो में। वृश्चिक राशि वालों, मेरे प्यारे मित्रों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि माता भद्रकाली जी के आशीर्वाद से आप सभी बहुत अच्छे होंगे और माता रानी से आपके लिए दोनों हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं कि है माता रानी, आप किसी को भी नाराज मत रखना, किसी को भी उदास मत रखना, आप सभी को बराबर खुशियां देना, सभी को बराबर धन संपदा देना। माता रानी मेरी आपसे बस इतना ही अनुरोध है। दोस्तों अब आप हो जाइए तैयार। माता भद्रकाली जी के आशीर्वाद से आपकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा चमत्कारिक बदलाव लेकर आ रहा है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। बता दें कि माता भद्रकाली जी के आशीर्वाद से आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिलेगी आज के दिन, क्योंकि आज का दिन आपके लिए बहुत ही शुभ और मंगलमय रहने वाला है। माता भद्रकाली जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की होने वाली है। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपकी जिंदगी में एक ऐतिहासिक परिवर्तन करेगा। जी हां, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, चार बड़ी खुशखबरी तूफान से भी तेज अब आपकी किस्मत शेर की तरह दहाड़ मारेगी, देखने वाली देखते ही रह जाएंगे। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर ग्रहों में परिवर्तन आ जाने के कारण आप सोने के प्लेट में खाना खाता नजर आओगे। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपकी कुंडली में ऐसा चमत्कारिक योग बना है जिसने सबको हक्का बक्का करके रखा है। जी हां मित्रों, अब पूरे शहर में आपका ही बोलबाला होगा अगर आप समय पर इसे समझ लेते हैं तो। दोस्तों, कमरा बिल्कुल खाली हो, अगर आप कमरे में अकेले हैं, बंद कमरे में चुपचाप इस वीडियो को देखना और तब तक किसी को भी मत बताना जब तक आपको इस शुभ अवसर का लाभ नहीं मिल जाता। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि हमारी बताई गई बातों को आप किसी को भी मत बताना, क्योंकि आगे इस वीडियो में हम आपको बहुत ही खास जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आपकी राशि वालों के कुंडली में 1900 साल बाद पंचकर्म योग का निर्माण होता दिखाई दे रहा है, जिस कारण से आपकी राशि वालों की जिंदगी में परिवर्तन होता दिखाई देगा। जी हां, क्योंकि दोस्तों आपकी जिंदगी में जो ग्रहण लग गया था वो ग्रहण अब भगवान ब्रह्मा जी के आशीर्वाद से खत्म होने वाला है। अब आपकी तरक्की को कोई नहीं रोक सकता। जी हां, अब आप अपने जीवन काल में निरंतर आगे बढ़ो कि और आप अपने बिजनेस व्यापार में जो घाटे का सामना किए हैं उन सभी की अब आप भरपाई कर पाएंगे।
जी हां दोस्तों, इसीलिए हमने कहा है कि आज की इस वीडियो को नजरअंदाज मत करना और इस वीडियो को अकेले में देखना। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले माता भद्रकाली जी के सभी सच्चे भक्त वीडियो को लाइक कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय मां भद्रकाली, जय मां कपालिनी लिखे। दोस्तों, अब हो जाइए तैयार, क्योंकि भगवान श्री हरि विष्णु जी के आशीर्वाद से मिलने वाली है बहुत बड़ी खुशखबरी। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि ऊपर वाले सभी तैंतीस कोटि देवी देवताओं का आदेश आ चुका है। अगले 24 घंटे के अंदर एक साथ दो दो बड़ी खुशखबरी मिलेगी। जी हां, और यह खुशखबरी सुनकर आप नाचने लगोगे। इसलिए जो आज की है वीडियो शुरू से लेकर अंत तक नहीं दिखेगा, वह बाद में बहुत पछताएगी। जी हां, और यहां तक वह सबसे बड़ा बेवकूफ इंसान होगा, क्योंकि ऐसा मौका और ऐसी खुशखबरी आपको बाद में फिर कभी नहीं मिलेगी। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, अब आप तैयार हो जाइए, क्योंकि दोस्तों आपके लिए स्वर्ग का दरवाजा खुल गया है। जी हां, अब आपके एक नहीं कई सारे सपने सच होंगे। यह मौका हाथ से जाना नहीं चाहिए। भले आप अपने सभी कामों को कुछ समय के लिए छोड़ दीजिए और समय निकालकर वीडियो को देखिए, क्योंकि दोस्तों ऐसा समय बार बार नहीं आता है और ना ही बार बार ऐसे शुभ योग का निर्माण होता है। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपकी जिंदगी में चार चांद लगने वाला है। जी हां, क्योंकि अंतरिक्ष यानी कि ब्रह्मांड के सभी देवी देवताओं का आदेश आ चुका है। अब आपको रंक से राजा बना देंगे, क्योंकि भगवान अपने भक्तों को वह सारी खुशियां देना चाहता है, सारे सपने पूरे करना चाहता है जो सपने आपके अधूरे हैं। जी हां दोस्तों, आप अपने जीवन में सही रास्ते पर चलते हैं, लेकिन कुछ गलत संगति के कारण आप गलत रास्ते का चुनाव कर लेते हैं, जिससे आपके द्वारा कुछ गलत कार्य हो जाता है, जिसे भगवान कभी-कभी आपसे नाराज भी हो जाते हैं, कभी-कभी आपसे रुष्ट भी हो जाते हैं। लेकिन चिंता ना करें, आखिरकार गलतियां इंसानों से ही होती हैं। अगर आप सच्चे और अच्छे इंसान हैं तो भगवान माफ करने में देर नहीं करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि आप जानबूझकर गलतियां नहीं करते हैं। दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, भगवान श्री हरि विष्णु जी और भगवान श्री शनिदेव जी दोनों आपके ऊपर मेहरबान हो चुके हैं। अगले 24 घंटे के अंदर दो बड़े देवता का निराला खेल शुरू होगा और बहुत बड़ा चमत्कार आपकी जिंदगी में होगा। जी हां, इसलिए तैयार रहना मौके पर चौका मारने के लिए, क्योंकि बहुत ही भाग्य से ऐसा शुभ अवसर मिलता है। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बताना चाहेंगे कि आपकी जिंदगी का सबसे खूबसूरत पल आने वाला है। जी हां, यह अनोखी घटना आप सभी के जानकारी में हर हाल में होकर रहेगा। जी हां, इस खूबसूरत और अनोखी घटना को दुनिया का कोई भी ताकत नहीं रोक सकता, क्योंकि जब एक बार लिखा जाता है तो वह होकर ही रहता है। जी हां, तो दोस्तों दिल थाम कर बैठिए और इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए। आज हम आपको बहुत बड़ी खुशखबरी के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों।
गांव-गांव में तुम्हारा नाम की चर्चा होगी। ऐसी खुशखबरी अगले 24 घंटे के अंदर आपकी राशि वालों को मिलने वाला है। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, दो लोगों का आंखों से नींद और चैन गायब होने वाले हैं। दोस्तों, समय का लिखा कोई नहीं बदल सकता। आज के कलयुग के इस डेट में समय बहुत बड़ा बलवान है। अगर समय आपके पक्ष में है, समय आपका अच्छा चल रहा है, तो सब कुछ आपके पक्ष में होगा और जीवन में सब कुछ मंगल ही मंगल होगा, क्योंकि समय बहुत बड़ा बलवान है। इसलिए जो समय के महत्व को नहीं समझता है, वही इंसान अपने किस्मत पर अपने जीवन में रोता है। जी हां दोस्तों, अब आप तड़प तड़प कर जीना बंद कर दो, क्योंकि भगवान भोलेनाथ जी बदलेगी आपकी किस्मत। जी हां, अब आपकी किस्मत घोड़े से भी तेज उड़ान भरेगी, दुनिया अब आपके कदमों में होगी, क्योंकि दोस्तों अब आपके साथ भगवान खड़े हैं और जिसके ऊपर भगवान की विशेष कृपा होने लगते हैं, भगवान उनके हौसले को कई गुना बढ़ा देते हैं। जी हां, अब तक जो काम आपको असंभव लग रहा था, जिन कामों में आपको सफलता नहीं मिल पा रही थी, उन कामों में भी अब आपको सफलता मिलेगी। इसलिए अपनी सारी चिताओं को समाप्त करके एक नए जीवन जीने की तैयारी कर लो। जी हां दोस्तों, भगवान की विशेष कृपा है, कुछ भी हो सकता है। जी हां दोस्तों, तो तैयार रहना, आने वाले अगले 24 घंटे का समय आपके लिए सोने पर सुहागा होने वाला है। दोस्तों, बंद कमरे में वीडियो देखने के लिए हम इसलिए कह रहे हैं ताकि जो बात हम आपको बताने वाले हैं उसे आप अच्छी तरीके से समझ सकें। दोस्तों, संपूर्ण वीडियो ग्रह गोचर एवं आपके चंद्र राशि पर आधारित है। बस थोड़ा सा समय दीजिए और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए। दोस्तों, खुशियों की घंटी बजने वाली है। जी हां, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपकी जिंदगी में बहुत बड़ी खुशखबरी दस्तक देने वाली है। जी हां, एक प्रकार से यूं कहे तो पूरे 5 बड़ी खुशखबरी आपकी राशि वालों को मिलने वाली है। दोस्तों, समय बहुत कम है और खुशखबरी बहुत बड़ी है, इसलिए जो देखेगा वही पाएगा, बाकी सब पछताएंगे, क्योंकि ऐसा सुनहरा अवसर फिर दोबारा नहीं मिलेगा। जी हां, सच्चाई जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि दुख दर्द का घड़ा भर चुका है। अब आपकी जिंदगी से दुखों का तलाक होने वाला है और आपके जीवन में खुशियों का आगमन होने वाला है। जी हां दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर खुशियों की ऐसी घंटी बजाने वाली है, खुशियों की ऐसी एंट्री होने वाली है जैसा कि आपको लगेगा कि अचानक से आपकी जिंदगी में एक भूकंप आ गया हो। जी हां, क्योंकि आंधी तूफान की तरह खुशखबरी आने वाली है। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो बात हम आप सभी को बताने वाले हैं इसे कान लगाकर ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम आप तक ऐसी जानकारी, ऐसी जरूरी सूचना पहुंचने वाले हैं जिन्हें जानकर आप भी हक्के बक्के रह जाएंगे।
जी हां, और आपके अगल बगल के सब लोग देखकर दंग रह जाएंगे, क्योंकि आपकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा परिवर्तन आने वाला है। जी हां, एक प्रकार से यूं कहे तो आपकी जिंदगी एक अलग ही मोड़ लेने वाली है। जी हां, इस मोड़ पर आपको कौन से बातों का ध्यान में रखनी है, किन सावधानियों का पालन करनी है, इन सभी की सूचना और इन सभी के जानकारी हम आपको इसी वीडियो में बताएंगे, वह भी ग्रह गोचर के आधार पर 101% सत्य और सटीक। तो ऐसे में आपका फर्ज बनता है कि आप इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट बॉक्स में जय संकट मोचन वीर महाबली जरूर लिखिएगा। दोस्तों, जैसा कि आपने सुना है कि अगले 24 घंटे के अंदर चार बड़ी खुशखबरी मिलेगी। जी हां दोस्तों, आज प्रातःकाल से लेकर दोपहर तक का समय बहुत अच्छा रहेगा। इस समय में आपको कोई बड़ी गुड न्यूज प्राप्त हो सकती है। वैसे तो दोपहर के बाद भी समय अच्छा ही रहेगा, लेकिन उतना अनुकूल नहीं रहेगा जितना सुबह से लेकर दोपहर तक रहेगा। इसलिए आप किसी नए कामों की शुरुआत करना चाहते हैं तो आप दोपहर से पहले ही शुरुआत करने की कोशिश करें, आपको उसमें विशेष लाभ होगा। इस समय नौकरी में प्रमोशन के साथ साथ सैलरी में वृद्धि के योग्य बन रहे हैं। यह समय राजनीतिक मसले हल होंगे और समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। माता पिता का आशीर्वाद मिल रहा है। इस समय आप घर परिवार के सहयोग से, सपोर्ट से आप सभी कामों में विजय प्राप्त करोगे। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपकी किस्मत चमकेगी, आपका भाग्य बदलेगा। जी हां, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, एक साथ दो दो शोक संदेश मिलेंगे, एक नौकरी को लेकर तो दूसरा कामकाज, बिजनेस व्यापार को लेकर। जी हां, सितारे कहते हैं आज मानसिक स्थिति काफी अच्छी रहेगी, लेकिन शारीरिक स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव की स्थिति रहेगी। आज आपके मन में ही दुविधा की स्थिति रहेगी। आपके सामने स्थितियां कुछ इस तरह से रहेंगी कि आपको लगेगा कि समय हाथ से निकलता जा रहा है, लेकिन यह सब आपके मन की बहन है, ऐसा कुछ नहीं है। आज समाज में मान सम्मान मिलेगा और नौकरी में प्रमोशन की योग्य बन रहे हैं। जी हां, अगर आपके मन में नौकरी में बदलाव या किसी अच्छी जगह ट्रांसफर प्रमोशन के बारे में काफी दिनों से सोच विचार कर रहे थे तो आपकी वह इच्छा पूरी होगी और वहां के जो उच्च अधिकारी होंगे वह आपके कार्य की प्रशंसा करेंगे। सावधानी पूर्वक आप अपना ध्यान अपने काम पर फोकस करें तो ये आपके लिए बेहतर होंगे। देखिए दोस्तों, आपकी किस्मत के सितारे कहते हैं कि आज के दिन नौकरी के साथ साथ आपकी सैलरी में वृद्धि होगी, जिससे आपकी खुशियों का ठिकाना नहीं रहेगा। जी हां, यहां पर ध्यान दीजिएगा, इस बात का भक्त अपने आसपास के किसी भी लोगों को नहीं होना चाहिए, नहीं तो लोग आपका फायदा उठाने का भरसक प्रयास करेगा।
और करते भी होंगे। उच्च अधिकारियों का मान सम्मान मिलेगा। पेंडिंग पड़े कामों को आज पूरा करेंगे। सितारे कहते हैं आज मानसिक शांति बनी रहेगी और किसी अपनों के द्वारा ही आज आपको विशेष लाभ होगा। किसी बिजनेस व्यापार में लाभ होगा। रुका हुआ फंसा हुआ धन मिलेगा और आज आपका ध्यान विशेष कर उन कामों में भागने की कोशिश करेगी जिन कामों से आज आपको कम लाभ होगा। इसलिए सही से लाभ हानि के बारे में डिस्कस कर लें और सोच समझकर अपना कदम आगे बढ़े तो यह आपके लिए बेहतर रहेगा। दोस्तों, अब आप हो जाइए तैयार, क्योंकि धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा सुनहरा अवसर लेकर आ रहा है। जी हां, जिससे कि आपको भारी मात्रा में धन दौलत मिलने वाला है। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आप सभी के जीवन काल में करेगा एक जबरदस्त बदलाव। जी हां दोस्तों, कोई कितना भी जोर लगा ले लेकिन यह होकर रहेगा। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपकी पांच बड़ी इच्छाएं पूरी होने वाली हैं। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, क्योंकि माता रानी लक्ष्मी जी का आगमन आपके घर पर होने वाली है। जी हां, बता दें, ये देवी मां अगले इन 24 घंटे के अंदर आपकी किस्मत में चार चांद लगाने वाली है। जी हां, एक प्रकार से यूं कहे तो अब आपकी किस्मत सातवें आसमान पर रहेगी। जी हां दोस्तों, जलने वाले जलते रहेंगे आज की तरह और आप ऐसे ही खेलते रहेंगे गुलाब की तरह। जी हां, कोई कितना भी जोर लगा ले, कोई कितना भी प्रयास क्यों ना कर ले, लेकिन आपकी यह पांच बड़ी इच्छाएं पूरी होकर रहेंगे। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आने वाले अगले इन 24 घंटे के अंदर जो महत्वपूर्ण घटनाएं होने वाली हैं, इसके बारे में आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। जी हां, अचानक से कुंडली के चला बदल जाने के कारण तीन बड़ी महत्वपूर्ण घटनाएं आप सभी के जीवन काल में होकर रहेंगे। जी हां, अब सवाल उठता है, यह घटनाएं आपके लिए शुभ होंगे या अशुभ होंगे? यह जानने के लिए आज की इस वीडियो को बिल्कुल ही शुरू से लेकर अंत तक देखना पड़ेगा। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 101% सटीक भविष्यवाणी करने वाले हैं। जी हां दोस्तों, दोस्तों पंचांग गणना के अनुसार आपके लव, स्वास्थ्य, करियर, बिजनेस, आपका पारिवारिक जीवन, दैनिक दिनचर्या व अन्य सभी स्तरों पर आज के इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। बस थोड़ा सा समय देकर इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। लेकिन उससे पहले माता रानी के सभी सच्चे भक्त अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में प्रेम से जय माता दी जरूर लिखें। इससे माता रानी का सीधा आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आप सभी के जून कल में करेगा बहुत बड़ा बदलाव जी का दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आने वाली अगली 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ी भयंकर खुशखबरी मिलने वाली है आपकी राशि वालों को। जी हां, बता दें, आने वाले अगले 24 घंटे का समय आपकी राशि वालों के लिए इतना इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि जानकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। जी हां दोस्तों, इसलिए दोस्तों सारे कामों को छोड़कर सबसे पहले वीडियो देख लो, क्योंकि ऐसी वीडियो बार बार नहीं बनती है, बहुत मेहनत लगता है एक वीडियो तैयार करने में। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आपकी कुंडली में शनि शश योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, भाग्यवान योग, दो राजयोग, तीन धन योग बन चुका है, जो कि दोस्तों आपकी राशि वालों के लिए बहुत बड़ा वरदान साबित होने वाला है। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, महाबली महाशक्तिशाली भगवान बजरंगबली और कर्म फलदाता भाग्य के देवता भगवान शनिदेव जी की आशीर्वाद से आपकी किस्मत गई। जी हां, बहुत बड़ी तूफानी खबर मिलेगी आपको, क्योंकि आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर हम हाजिर हो चुके हैं। जी हां, एक एक करके सभी जानकारियां हम आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं। जी हां, और ऐसी खुशखबरी हम आपको बताएंगे जो कि आपको अगले सात जन्मों में भी नहीं मिला होगा। जी हां, वह कहती है ना, जाको राखे साइयां मार सके ना कोई, अर्थात कहने का तात्पर्य है आपके ऊपर महाबली महाशक्तिशाली भगवान बजरंगबली और कर्म फलदाता विघ्नहर्ता भगवान शनि देव जी का हाथ पड़ चुका है। जी हां, इसीलिए अब आपको बिना मेहनत का फल मिलेगा और बिना कुछ किया ही अब आप राजा बनोगे। जी हां दोस्तों, सभी जानकारियां ग्रह गोचर पर आधारित हैं। आज की है संपूर्ण वीडियो खास आपके फायदे के लिए बनाई गई है। किस तरह से आपको इस शुभ समय का लाभ उठाना है, आपकी कुंडली में बना मायावती योग। जी हां, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, भाग्य उदय होने का समय आ गया है। जी हां, अब आपका पूरा इतिहास बदलेगा और आपकी एक नई कहानी बनने वाली है। जी हां मेरे प्यारे मित्रों को जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आपकी कुंडली में मायावती योग का निर्माण हो चुका है। जी हां दोस्तों, भाग्य का लिखा कोई नहीं बदल सकता, चाहे कोई कितना भी प्रयास कर ले, चाहे कोई कितना भी जी जान लगा ले, लेकिन होगा वही जो राम रचि राखा है। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, अब आपकी कुंडली में राहु और केतु अगले इन 24 घंटे के अंदर खलबली मचाने वाले हैं। जी हां, हो जाइए सावधान, अब आपके दुश्मनों की हवा टाइट होने वाली है। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बताना चाहेंगे, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुंडली की दिशा बदल रही है। जी हां, जिससे कि राहु और केतु अब आपके दुश्मनों को अच्छे से धूल चटाएंगे।
क्योंकि दोस्तों अब आपके जीवन में केतु का प्रभाव पड़ता दिखाई दे रहा है और इस बार केतु का यह प्रभाव शुभ दिखाई दे रहा है। जी हां, यानी कि आपकी राशि वालों के लिए बहुत शुभ है। आपकी राशि वालों को छोड़कर यह सभी राशियों के लिए बहुत खतरनाक साबित होने वाला है। जी हां दोस्तों, और भी कई फायदे, कई लाभ आपकी राशि वालों के जीवन में दिखाई देने वाला है। जी हां, जैसा कि अगर आपके मन में, आपके दिमाग में हमेशा टेंशन भरी रहती थी, आपको किसी भी कामों में मन नहीं लगता था, पैसा आपके घर में नहीं रुकता था, आमदनी में वृद्धि नहीं होती थी, बरकत नहीं होती थी, घर में कल करेजवाद विवाद लगातार होते रहता था, तो इन सभी प्रकार के समस्याओं से निजात दिलाएंगे राहु और केतु। जी हां दोस्तों, केतु का यह प्रभाव आपके लिए कितना शुभ रहेगा यह आपको आगे इसी वीडियो में मिलने वाला है। जी हां, जो लोग अपने जीवन काल से परेशान हो चुके हैं, अपनी जिंदगी से तंग आ चुके हैं, तो यह वीडियो उन सभी लोगों के लिए रामबाण साबित होने वाला है। जी हां, यह वीडियो पूरी कंप्लीट देखने के बाद आपको दूसरी वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जी हां, लेकिन आपको सभी बातों को कान लगाकर ध्यान से सुना होगा, क्योंकि बहुत जरूरी बात इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, अब आपका एक एक सपना सच होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इस बार सोने के रथ पर सवार होगी आपकी किस्मत। जी हां, एक झटके में आपकी पूरी किस्मत को बदल देगी। जी हां दोस्तों, तैयार हो जाओ, अब आपके जीवन में ऐसी ऐसी खुशखबरी दस्तक देने वाली है, जानकर आपके दुश्मन ना जाग पाएंगे और ना सो पाएंगे। जी हां, बता दें, पूरे 27 साल एक बहुत बड़ी भयंकर योग का निर्माण होने जा रही है। जी हां, अगले इन 24 घंटे के अंदर आपकी कुंडली के चला बदलने वाली है। जी हां, वह कहती है ना, जब जब ग्रहों की दशा बदलती है तब तब हमारी दिशा बदलती है। दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, अब आपकी किस्मत कमल के फूल की तरह खिलने वाले हैं और आपका भाग्य मोती की तरह चमक उठेगा। जी दोस्तों, अब आपको अमीर बनने से दुनिया का कोई भी ताकत नहीं रोक सकता, लेकिन आपके अंदर वह जज्बा, वह जुनून होना चाहिए। कहते हैं ना, सपना उनके पूरे नहीं होते हैं जिनके बाप बड़े होते हैं, सपने उनके पूरे होते हैं जो अपने जिद पर अड़े होते हैं। मान लिया तो हर है, ठान लिया तो जीत है। जी हां, कहती है ना, मन के हारे हार, मन के जीते जीत। पूरे 27 साल बाद दो बड़े ग्रह दोबारा आपकी कुंडली के मध्य भाग्य भाव में विराजमान हो चुके हैं। अगले इन 24 घंटे के अंदर आप सभी के जीवन काल में जो चमत्कार करने वाले हैं, देखकर आप एकदम से हैरान हो जाएंगे। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आने वाले समय में बांके बिहारी जी के असीम कृपा अब आपके जीवन पर होने वाली है। जी हां, और साथ ही साथ चंद्रमा ने भी अपनी राशि परिवर्तन शुभ स्थान में अपनी जगह बना चुके हैं, जिस वजह से आने वाली समय में आपकी राशि में, आपकी कुंडली में क्या खलबली मचेगी, इसके बारे में किसी ने आज तक सोचा नहीं होगा। जी हां, लेकिन किसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे और आपकी राशि वालों को विस्तार से बताएंगे। आपको करना कुछ नहीं है, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है। लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक जरूर प्रदान करें और सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय बांके बिहारी लाल, जय श्री राधा रानी जरूर लिखिएगा। आपको श्री राधा रानी जी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। चलिए बात करते हैं दोस्तों, अब आपकी किस्मत सातवें आसमान पर कदम रखेंगी। जी हां, एक साथ दो दो खुशखबरी मिलने वाली है। पड़ोसी देख देख कर आज की तरह जलेंगे। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता, अंतरिक्ष के ग्रह गोचर में हो चुका है बहुत बड़ा परिवर्तन, जिससे कि अब आपकी राशि वालों के जीवन में महापरिवर्तन दिखाई देगा। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता, भाग्य का लिखा कोई नहीं बदल सकता। जो आपके भाग्य में है वह आपके पास भागकर चला आएगा और जो आपके भाग्य में नहीं है वह अगर गलती से आ भी गया तो आकर भाग जाएगा। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, अब आपकी तरक्की देखकर पूरी दुनिया सलाम ठोकेगी। जी हां, जिससे कि आपका सीन फूलकर छप्पन इंच चौड़ा हो जाएगा दोस्तों, और पूरे जगत में अब आप राज करोगे राजाओं की तरह, अब आप अपनी जिंदगी को जियोगे। जी हां दोस्तों, वह कहती है ना, समय बहुत बड़ा बलवान है और यह समय सब कुछ बदल देता है। गरीबों को अमीरी में बदल देता है और अमीरी को पुनः गरीबी में बदल देता है। इसलिए समय की महत्व को समझिए। समय की जब मार पड़ती है तो दिखाई नहीं देता है, सिर्फ चोट लगती है। जी हां दोस्तों, आने वाली अगले 24 घंटे के अंदर जो बदलाव आप सभी के जीवन काल में होने वाले हैं, जो परिवर्तन आपकी जिंदगी में दिखाई देने वाला है, सुनकर आप यकीन नहीं करोगे। जी हां, वीडियो देखने के बाद सब कुछ पता चल जाएगा। आखिरकार कौन से ग्रह गोचर आपके जीवन में इतना बड़ा परिवर्तन करने, कौन से ग्रह गोचर का कौन सा असर आपके ऊपर पड़ने वाला है, इसकी ए तो जेड टोटल जानकारी हम आपको इस वीडियो के अंदर प्रदान करने वाले हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप हमेशा की तरह आज की इस वीडियो को शुरुआत से लेकर अंत तक देखिएगा और वीडियो में बताई गई हर एक छोटी बड़ी बातों को कान लगाकर ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर सभी बातें 101% आपके जीवन पर सटीक बैठने वाली है।
जी दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर आपकी कुंडली में बहुत बड़ा बवाल खड़ा होगा। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, कोई कुछ भी कर ले लेकिन यह होकर रहेगा। जी हां, बता दें, आपके कुंडली में दो महाशक्ति तांडव करेगी। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, समय आ गया है, अब आपकी किस्मत तेजी से उड़ान भरेगी। जी हां, और आने वाले समय में आपको अपने जीवन काल में तीन बड़े महाचमत्कार देखने को मिलेंगे। जी हां, और यह चमत्कार देखकर आपके पड़ोस पड़ोस के अगल बगल की सब लोग हक्के बक्के रह जाएंगे। जी हां, आज का दिन आपके लिए कला कौशल में सुधार लेकर आएगा। आपके घर किसी अतिथि का आगमन हो सकता है। कार्य क्षेत्र में आप अपने कामों को चतुर्बुद्धि का प्रयोग करके समय से पहले पूरा करके देंगे। आपको कोई पुरस्कार मिलने की संभावना है। यदि माताजी आपको कोई काम सौंपे तो आप उसे समय रहते पूरा करें, नहीं तो वह नाराज हो सकते हैं। परिवार में किसी सदस्य के स्वास्थ्य में गिरावट आने के कारण आप परेशान रहेंगे। आपको कामों को लेकर भाग दौड़ अधिक रहेगी। आज का दिन आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा रहने वाला है। आप एक दूसरे का कामों में पूरा साथ देंगे। भाई बहनों से प्रॉपर्टी को लेकर आप कोई विवाद खड़ा हो सकता है। परिवार में आज किसी बात को लेकर परिवार की शांति भंग होगी। संतान के लिए आज आप किसी नए वाहन को लेकर आ सकते हैं। सरकारी नौकरी से जुड़ा कोई काम आपका पूरा होने की संभावना है। आपको किसी कानूनी मामले में भागदौड़ अधिक करनी होगी। आप परिवार के सदस्यों के साथ किसी शादी, विवाह, जन्मदिन, नामकरण आदि में सम्मिलित हो सकते हैं। आज का दिन आपके लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है। प्रेम जीवन जी रहे लोग साथी के साथ कहीं घूमने फिरने जाने की प्लानिंग करेंगे। आपकी संपत्ति में इजाफा होगा। आप यदि किसी काम को लेकर योजना बनाएंगे तो उसमें गड़बड़ी होने की संभावना है। पार्टनरशिप में काम करने के लिए आपको अपने पार्टनर पर पूरी निगरानी बनाकर रखनी होगी। आप अपने सहयोगियों से मन की बात को कह सकते हैं। जो लोग ऑनलाइन व्यवसाय करते हैं उन्हें कोई बड़ा ऑर्डर मिलने की संभावना है। आज का दिन आपके लिए लंबे समय से रुके हुए कामों को पूरा करने के लिए रहेगा। आपको कोई पेट से संबंधित समस्या हो सकती है, इसलिए आपको अपने खान-पान पर पूरा ध्यान देना होगा। यदि आपने किसी बैंक, व्यक्ति, संस्था से धन उधार लेने का सोचा है तो वह मिल सकता है। आपको प्रमोशन मिलने की संभावना है। आपका प्रॉपर्टी को लेकर कोई कानूनी मामला आज समस्या देगा। आपको व्यवसाय की योजनाओं पर पूरा ध्यान देना होगा। आपको संतान के करियर की चिंता सता सकती है। आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा। आपको कुछ कामों को लेकर कठिनाइयां रहेगी। परिवार में किसी पूजा पाठ आदि का आयोजन होने से परिजनों का आना जाना लगा रहेगा।
संतान आपकी उम्मीदों पर खरी उतरेगी। बिजनेस में आप किसी योजना को लेकर कुछ उलझन में रहेंगे। यदि ऐसा हो तो आप अपने भाइयों से बातचीत कर सकते हैं। आपकी किसी पुराने मित्र से लंबे समय बाद मुलाकात होगी। नवविवाहित जातकों के जीवन में किसी नए मेहमान का आगमन हो सकता है। आज का दिन आपके लिए धन धान्य में वृद्धि लेकर आने वाला है। आपके अधूरे पड़े काम पूरे होंगे। घर का माहौल आनंदमय रहेगा। आप यदि कोई कदम जल्दबाजी में उठाएंगे तो बाद में आपको उसके लिए पछतावा होगा। आपके जीवन साथी आपके कामों में पूरा साथ देंगे। आपको किसी छोटे छोटे वाद विवाद से दूर रहने की आवश्यकता है। आप अपने भविष्य को लेकर कोई बड़ा निवेश कर सकते हैं। आप भगवान की भक्ति में लीन नजर आएंगे, जिसे देखकर परिवार के सदस्य भी खुश रहेंगे। आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहने वाला है। जीवन साथी का सहयोग और सानिध्य आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा। माताजी कोई बड़ी जिम्मेदारी आपको दे सकती है। आप लैपटॉप या कंप्यूटर पर अधिक समय तक काम करने के कारण आंखों की समस्या को महसूस कर सकते हैं। विद्यार्थियों को किसी प्रतियोगिता में भाग लेने का मौका मिलेगा। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे लोगों को कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। परिवार में कोई सदस्य पढ़ाई के लिए बाहर जा सकता है। आज का दिन सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है। माता पिता के साथ आप कुछ जरूरी कामों को लेकर चर्चा कर सकते हैं। आपकी किसी पुराने मित्र से लंबे समय बाद मुलाकात होगी। कार्यक्षेत्र में आपका कोई नया विरोधी उत्पन्न हो सकता है। आप अपने बिजनेस में कामों को लेकर योजना बनाकर आगे बढ़ेंगे तो ही बेहतर रहेगा। परिवार में किसी सदस्य के विवाह के बाद पक्की हो सकती है। आपको कामों को लेकर कोई ट्रैवलिंग करनी पड़ सकती है। आपको किसी विपरीत परिस्थिति में भी धैर्य बनाए रखने की आवश्यकता है। आज का दिन आपके लिए सांसारिक सुख भोग के साधनों में वृद्धि लेकर आने वाला है। जीवन साथी का सहयोग व सानिध्य दोनों ही आपको भरपूर मिलेगा। आपको आपका अटका हुआ धन मिलने की संभावना है। आपकी यश व कीर्ति बढ़ेगी। आज आपका मान सम्मान मिलेगा। जीवन साथी को लेकर आप कहीं शॉपिंग पर जा सकते हैं। व्यवसाय की किसी योजना पर अच्छा खासा धन खर्च करेंगे। संतान के करियर को लेकर आप कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। आज का दिन आपके लिए परोपकार के कार्यों में हिस्सा लेने के लिए रहेगा। आज आप कामों को पूरा करने के लिए भाग दौड़ अधिक करेंगे, जिससे आपके काफी काम समय से पूरे होंगे। आपके घर किसी अतिथि का आगमन होने से आप सेवा सत्कार में लगे नजर आएंगे। आपको किसी धार्मिक स्थान की यात्रा पर आपको जाने का मौका मिल सकता है। आपकी कोई प्रिय वस्तु यदि खो गई थी तो उसके आपको मिलने की पूरी संभावना है। आपके परिवार में किसी बात को लेकर वाद विवाद रहेगा, जिससे माहौल अशांतिपूर्ण रहेगा।
आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहने वाला है। आपके मन में किसी काम को लेकर निराशा रहेगी। आपको अपने परिजनों पर अत्यधिक भरोसा करना नुकसान दे सकता है। बिजनेस को लेकर यदि आपके मन में कोई आइडिया आए तो आप उसे तुरंत आगे न बढ़ाएं। आप अपने बॉस से किसी बात को लेकर बहसबाजी न करें, नहीं तो इसका असर आपके प्रमोशन पर पड़ सकता है। आपको अपने जरूरी कागजातों पर पूरा ध्यान देने की आवश्यकता है। ससुराल पक्ष का कोई व्यक्ति आपसे धन उधार मांग सकता है। आप किसी संपत्ति की खरीद फरोख्त की योजना बना सकते हैं। आज का दिन आपके लिए खुशनुमा रहने वाला है। आप जिस भी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी।